कि जब उनका डेलेगेशन लेफ्टेनन्ट गवर्नर के पास गया तो लेफ्टेनन्ट गवर्नर ने उनसे कहा कि तुम्हें भीक नहीं मागनी चाहिए. देश के सामने कठिनाई ज़रूर हैं. लोक तंत्र पे आकरमन हो रहा है. उस बात को आप सबसे बहतर समझते हो. यात्रा से पहले हमने पार्लिमेंट में मुद्दे उठाने की कोशिश की. लोक सबा में, राज़े सबा में हमने भाषन देने की कोशिश की. नोट बंदी पे, गलत GST पे, किसान बिल पे, जो चाइना हिंदुस्तान की जमीन ले गया है, दो हजार स्क्वेर किलोमेटर ले गया है. उस पे, मगर हमें लोक सबा में बोलना नहीं दिया. जैसे हम बोलने की कोशिश करते थे, माइक ओफ कर दिया जाता था. मैंने भाषन के शुरुवात में, आप सबसे कहा, प्रेस के हमारे जो मित्र हैं, उनका यहां मैंने स्वागत किया. मगर इनका भी काम लोकतंत्र की रक्षा करने का होता है. टीवी पे, अखबारों में, मैगजीन्स में, सच्चाई रखने का इनका काम होता है. पिछले प्रेस कॉंफरेंस में मैंने इनसे सवाल पूछा, प्रेस वालों से सवाल पूछा आम तोर से ये पूछते हैं, मैंने पूछा भईया एक बात बताओ आप नरेंद्र मोधी जी का चेहरा 24 घंटे दिखाते हो आप अश्वरिया राय जी की बात करते हो अक्षे कुमार की बात रखते हो आप महंगाई की बात क्यों नहीं रखते हो आप बेरोजगारी की बात क्यों नहीं रखते हो जो जम्मू कश्मीर में गरीब लोगों से उनकी जमीन जो छीनी जा रही है वो हमें मीडिया में क्यों नहीं दिखाई देता जो कश्मीरी पंडितों के साथ यहां सरकार अन्याय कर रही है आज सुबह मेरे साथ मेरे से मिलने एक डेलिगेशन आया और उन्होंने अपनी बात रखी मैं हरान हो गया उन्होंने कहा और मैं मीडिया के सामने यह कहना चाहता हूँ उन्होंने मुझसे कहा कि जब उनका डेलिगेशन लेटेनन गवर्नर के पास गया तो लेटेनन गवर्नर ने उनसे कहा कि तुमें भीक नहीं मागनी चाहिए कर दो कर दो